श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। pitrapaksh यानी कि श्राद्ध पक्ष शुरू हो चुके हैं और हम अपने पितरों के लिए कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसे हमें बिल्कुल अपने रसोई घर में नहीं बनाना चाहिए। जिस दिन हमारे pitradev का श्राद्ध हो और brahman देवता हमारे घर में भोजन करने के लिए आए तो उस दिन भूल कर भी हमें अपने रसोई घर में इन चीज़ों को नहीं बनाना चाहिए। देखिए, गलती हम लोग करते हैं, उसके बाद फिर कुछ न कुछ परिणाम भी भुगतते हैं। तो इसलिए गुरुजी के द्वारा बताया गया है कि दो चीज़ों को आपको अपने रसोई घर में श्राद्ध पक्ष के दिन भूल कर भी नहीं बनाना है। अब आप लोग सोचेंगे कि प्याज और लहसुन होगा। देखिए, प्याज लहसुन तो बहुत कॉमन सी चीज़ है और हम सभी लोग जानते हैं कि कोई भी पूजा पाठ हो, व्रत उपवास हो, pitrapaksh हो, चाहे देवी देवताओं की पूजा हो, चाहे पितरों की पूजा हो, उसमें प्याज लहसुन का प्रयोग नहीं किया जाता। ये तो सभी लोग जानते हैं। लेकिन इसके अलावा भी दो चीज़ें ऐसी हैं जिसे बनाने के लिए गुरुजी ने बताया है कि वो चीज़ें वर्जित हैं और पितरों को उन चीज़ों को बिल्कुल नहीं देना चाहिए, क्योंकि पितरों के भोजन में जब हम उन चीज़ों को दे देते हैं तो पितृ जो हैं वो बहुत ज़्यादा क्रोधित हो जाते हैं और हमसे नाराज़ हो जाते हैं, क्योंकि ये जो चीज़ें हैं ये पितरों को समर्पित नहीं की जाती हैं। देखिए, आप लोग सोचेंगे कि मैं ये क्या बोल रहा हूँ, लेकिन गुरुजी के द्वारा बताया गया है, इसीलिए मैं आप लोगों के लिए ये छोटी सी जानकारी लेकर आई हूँ, ताकि आप लोग भी जब आपके घर में श्राद्ध पक्ष हो, जिस दिन आपके घर में आपके पितृ देवता भोजन करने आए, तो आप लोग भूल कर भी ये चीज़ें अपने घर में ना बनाएं। देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि pitrapaksh में प्याज लहसुन ऐसे तो वर्जित होता है, लेकिन फिर भी कई लोग खा लेते हैं। लेकिन जिस दिन आपके घर में आपके पितृ देवता भोजन करने के लिए आएंगे brahman के रूप में, उस दिन आपको प्याज लहसुन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। पहली बात तो ये हो गई। अब चलिए बात करते हैं दूसरी। देखिए, दूसरी बात ये है कि pitrapaksh में हम अपने पितरों को खुश करने के लिए बहुत सारी चीज़ें बनाते हैं, बहुत प्रकार की सब्जियां बनाते हैं, मिठाई बनाते हैं, मार्केट से भी लेके आते हैं, बहुत सारी चीज़ें उनके पसंद की भी बनाते हैं। लेकिन क्या आप लोगों को पता है कि दो चीज़ें ऐसी हैं जो कि वर्जित हैं, जिन्हें शास्त्रों में भी बनाने के लिए मना किया गया है, और कौन सी हैं वो चीज़ें, चलिए जानते हैं। देखिए, pitrapaksh में दो चीज़ें ऐसी हैं जिसे आपको भूल कर भी अपने घर के रसोई घर में नहीं बनाना है, ना ही आप लोगों को खाना है, ना भी brahman देवता को खिलाना है। तो कौन सी है वो दो चीज़ें? देखिए, सबसे पहला आपको स्क्रीन में दिखाई दे रहा है, ये है रखिया, जिससे कि बड़ी भी बनती है रखिया बड़ी, और जिससे एक प्रकार की मिठाई भी बनती है, जैसे कि जी पेठा कहते हैं ना जिसे। तो ये वाली जो सब्जी है या ये जो पेठा है या फिर ये रखिया का हमें इस्तेमाल pitrapaksh के जिस भी दिन हमारे यहाँ पितृ देवता brahman के रूप में भोजन करने के लिए आएंगे तो उस दिन हमें इस चीज़ का इस्तेमाल नहीं करना है, यानी कि अपने पितरों को, जैसे मान लो आपने पेठा खिला दिया उन्हें, उनकी थाली में पेठा रख दिया या रखिया के बनाई हुई बड़ी वगैरह रख दी, है ना, उसकी सब्जी रख दी, तो ये गलती आपको नहीं करनी है। और दूसरी जो चीज़ है वो है पत्ता गोभी। देखिए, बहुत से लोग ये हैं कि जिन लोग जानते नहीं कि हमें क्या चीज़ बनाना है, क्या चीज़ नहीं बनाना है, तो उन्हीं के लिए छोटी सी जानकारी है कि pitrapaksh में जिस दिन brahman देवता आपके घर में भोजन करने के लिए आएंगे उस दिन आपको पत्ता गोभी की सब्जी भी नहीं बनानी है। वैसे पत्ता गोभी तो बहुत लोग खाते हैं और हर चीज़ में हम लोग बनाते भी हैं पत्ता गोभी, लेकिन यदि आप लोग चाहते हैं कि आपको आपके पितरों की कृपा प्राप्त हो, आपके पितर आपसे प्रसन्न हो, तो आपको pitrapaksh के समय इन दो चीज़ों को अपने घर में बनाने से बचना चाहिए। यही जानकारी आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ कि pitrapaksh में, shraddhpaksh में आप लोग ये गलती ना करें। बाकी ऐसे दिन आप लोग खा सकते हैं, लेकिन जिस दिन आपके यहाँ आपके pitradev भोजन करने के लिए आए उस दिन आप लोगों को ये दो चीज़ अपने घर के रसोई घर में शामिल नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से जो pitradev हैं वो नाराज हो जाते हैं, क्योंकि देखिए पितरों को ये दो चीज़ नहीं चढ़ती हैं। इसलिए आप लोग बहुत बहुत ध्यान रखें इन बातों का, खासकर गृहिणियाँ जरूर ध्यान दें, लेडीज़ लोग जरूर ध्यान दें, क्योंकि पूरे किचन का कार्य जो रहता है वो तो उन्हीं के ऊपर निर्भर रहता है, क्या बनाना है, कैसे बनाना है। सबकी अपनी अपनी परंपरा रहती है, अपने हिसाब से लोग चीज़ बनाते हैं। लेकिन देखिए ये जो दो चीज़ें हैं ये आप लोगों को pitrapaksh में नहीं बनानी है। इन चीज़ों को आप लोग बनाने से बचें। और मैंने एक वीडियो बनाई है कि क्या चीज़ आप लोग अपने रसोई घर में pitrapaksh वाले दिन बनाएंगे तो आपके pitradev आपकी सभी मनोकामना पूरी करेंगे, आपके ऊपर प्रसन्न हो जाएंगे और जो मांगोगे वो मिलेगा। तो उस वीडियो को भी आप लोग जाकर देख लीजिएगा कि कौन सी चीज़ बनाने से pitradev प्रसन्न होते हैं। जय भोलेनाथ।